सुनासिनात महादेव मंदिर कहा जाता है कि इस मंदिर मोजो श्रीलिंग के स्थापना स्वयम इंद्र देव ने की थी औरंजेब की बरबड़ता और महादेव के चमतकारो के निशान यहां आज भी है जिस कारण ये मंदिर आज भी लोगों की आस्ता का केंद्र है हर सार महासिवरात्री और सावन के मेने में यहां भगतों की भारी भीर जुड़ती है और साथ ही मेला भी लगता है मलाओं में इस्थित इस मंदिर को बोले के भगत छोटा काशी भी कहते है तो दोस्तों कल धमाकेदार दिवाली बनाने के बाद हम जा रहे हैं महादेव मंदिर सुनासिद नास महादेव मंदिर जो की इस्थिता है हर दोई से साथ किलोमेटर की दूरी पर हम आज जा रहे हैं अपने दोस्तों के साथ और इस यात्रा के दोरन क्या होता है और कितना खर्चा आता है सब कुछ बताओंगे अपने इस वीडियो में और ये मंदर क्यों फेमास है क्या है इसके पीछे की कहानी सब कुछ चानेंगे अपने इस वीडियो में तो वीडियो में बने देगेगा और वीडियो अच्छा पहुचाने में कोई कसन ही चोड़ी और आज हम जहां जा रहे हैं ये मंदिर भी मुगल शाशक और ये फी कूता और महादेव की सक्तिक अफ्रतीक है हम बात कर रहे हैं सुनासिनात महादेव मंदिर की जो की इस्तित्य मलावा नावक कस्वे में जो की हरदोई टिस्तिक से 60 किलोमेटर की दूरी पर सिता है और कानपूर से 100 किलोमेटर की दूरी पर सिता है दोस्तों अगर आप भी मेरी तरह यहां आना चाहते हैं तो सबसे पहले आप कानपूर या हर्दू ही पहुचिए उसके बाद का सफर पस टैक्सी या अपने साधन से आप पूरा कर सकते हैं हम भी अपने तीन दोस्तों के साथ चल पड़े महादेव का आसरवार लेने के लिए मन में धेर सारे प्रश्ण थे क्या कहानी होग इस मंदर के पीछे क्या सच में महादेव ने कोई चमतकार दिखाया होगा क्या सच में और ये पिस मंदर को लूट पाने में सफल हुआ होगा ऐसे ही धेर सारे प्रश्णों के साथ इन सुन्दर रास्तों पर हमारी कार आगे बढ़ती जा रही थी हुआ है तो दोस्तो 60 किलोमेटर के सफ़ता करके हम आज के हैं सुनासिनात मंदिर और हम खड़े हैं मंदिर के परिशर में और यह पूरा जो एरिया देख रहे हैं यहाँ पर मेला लगता है और काफी बड़े स्थर्प लगता है और यह पूरा रास्ता गया हुआ है मंदिर की ओर तो चलते हैं आपको ले चलते हैं मंदिर और जाते हैं यहाँ की कहानी और कथा नमा हपार्वती पते हलार पहादे देखो सागत हुआ है यह रास्ता है यह रास्ता है यह रास्ता है मेला यह रखता है यह रादमा कादी कहर ना हो देख नहीं लगा है तो दोस्तो हम इसमें सुनासिनात मंदिर के सामने और हमारे पीछे आप देख रहे हैं ये हैं सुनासिनात मंदिर और हमारे जस्ट पीछे महादेव मातासती को लेकर तिराजमान है और यहां पे हम चलेंगे और सबसे पहले हम चलेंगे प्रसाद लेने के लिए यहीं पास में ही यहाँ प्रसाद के लिए मिठाय मिल जाती है जिसको लेने के बाद हम चलेंगे मंदिर में हाई चलते हैं दोस्तों प्रसाद लेने के बाद हम चल दिये हैं मंदिर के अंदर यह रास्ता बनाया गिया है तक कि सावन में जब जीड काफी सक्या में होती है तब आराम से लोग आज उसके दोस्तों आज बात करते हैं इस मंदिर के बारे में क्या है कहानी इस मंदर की और क्यों लोग दूर दूर से यहां चले आते हैं इस मंदिर में सोनी के कलश, दरवाजे और जमीन पर गिन्या जड़ी थी लेकिन सोलवे सिदापती में मुगल बासा और इंजेब ने मंदिर का सोन लूटने के लिए आकरमन कर दिया लेकिन जब छेतर के गोरा खेडा के लोगों को और इंजेब की आकरमन की भनक लगी तो वो उसका मुकाबला करने आप पहुचे हाला कि और इंजेब की भारी सेना के सामने वो जड़ा देर टिक ना सके और उन्हें हार का सामना करना पड़ा इसके बाद और एंग्जेब और उसके सेंकों ने मंदिर में लगे दो सोनी की कलस फर्स में जड़ी सोनी की गिनिया और सोनी की घंटे वह दरवाजे सब लूट लिये इतना ही नहीं उसने मंदिर को ध्वस्ट करने का भी यादेश दे दिया और सिविलिंग पर आरी चलाकर उसे भी नश्ट करने का प्रयास किया लेकिन वो इस सिविलिंग को नश्ट करने में असफल रहा मुगलों की बरबरता के निशान आज भी उस सिविलिंग पर मौजूद है आप इस मंदिर के सिविलियंग पर आरिक के निशान अब में देख सकते हैं सेकड़ो वर्थों से ये मंदिर लोगों की आस्ता का केंदर बना हुआ है यहां आज भी देश विदेश से लोग आकर महादीव से मननत मांगते हैं सावन की दिनों पे यहां भगतों का जमावड़ा लगा रहता है सावन के संबार को यहां दूर दूर से भगत भगवान का जलाव शेक करने आते हैं मंदिर को लूटने के बाद और इंजेव अपने सेनकों को आदेश देता है कि सिविलिंग को खाड़ कर फेक दिया जाए लेकिन जैसे ही सिविलिंग को खाड़ने चलते हैं तो सिविलिंग की गहराई और उसका कार बढ़ने लगता है सिविलिंग कहीं अस्वल ना हो जाए इसके कारण औरंगेब सिविलिंग पर आड़ी चलाकर उसे काटने काट देता है लेकिन जैसे ही सिविलिंग को सानिक काटना सूर करते हैं तो सिविलिंग से दूद की धारा बहने लगती है इतना ही नहीं उस सिविलिंग से असंक बरिया निकलकर फौज पर हामला कर देती है इन बरियों से जान बजाकर फौज भाकती नजराती है इस तरह बरियों से बचकर बड़ी मुस्किल से फौज और औरंगेब अपने प्राण बचाता है सैकड़ों वर्षों से यह मंदिन लोग की आस्ता का केंदर बना हुआ है यहाँ आज भी देशी देशे लोग आकर महादीव से मन्नते मांगते हैं सावन की दिनों में यहाँ भगतों का जमावड़ा लगा रहता है और हाँ सावन यहाँ मेला लगता है सावन के सुमबारों को यहाँ दूर दूर से भग भगवान का जलाब शीक करने आते हैं दोस्तों मेरे पीछे आप देख रहे हैं यहाँ पर महादीव जी की मूरती है साथ ही उनके हाथों है माता सती और यह एक आर्टिफिशल गुफा भी है आए देखते हैं इस गुफा के अंदर कैसा है और यह कैसा गुफा कहां जाती है आए में साथ आए चलते हैं इस गुफा में हरार महादीव यह आर्टिफिशल गुफा है और बिल्कुल वास्टिक्त लग रही है यहां पर लाइट भी है ताकि आप यहां आरम से निकाल सकें यहां पर मातला निकी मुटती भी है यहां आईए तो यह थी छोड़ी से आर्टिफिशल गुफा यहां पर आप गुफा के इंजॉय कर सकते हैं आर्टिफिशल यह सही गुफा तो है आईए अगर आप यहांना चाहते हैं तो चले आईए महादेव का नाम लेकिए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट सक्षन में हरहर महादेव लिखना न भूलिए नमह पारवती पते हरहर महादेव अगर अगर आप यहादेव